हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल hema vlogujjain में। सो गाइज, आज मैं कुछ अलग टॉपिक लेकर आई हूँ अपने चैनल पे। जैसे कि मैं कभी ऐसी वीडियो नहीं बनाई, पर मुझे बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य हुआ, बहुत ही ज़्यादा शौक हो गई मैं जब ऐसा सुनी तो। और देखा मैंने वीडियो, बहुत सारी वीडियो हैं जो कि आप लोग भी देख रहे होंगे इस समय किस टॉपिक पे वीडियो बन रही हैं, किस टॉपिक पे भरी पड़ी है, पूरा यूट्यूब ही भरा पड़ा है। मतलब ऐसा कोई क्रिएटर नहीं होगा जिसने इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाया हो। हे भगवान, मैं तो सोच सोच के घबरा गई कि हे भगवान ऐसा भी होता है कि पहले भाई बहन बन जाओ, इसके बाद फिर कुछ रंगरलियां बनाओ। तो मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि नेहा दीदी ऐसे निकलेंगी। मतलब वो उनका स्वभाव video में जैसे दिखता है एकदम अलग ही है, एकदम शांत, और ऐसे लगता है अपने पति को कितना ज़्यादा मानती हैं, अभी भी मानती हैं। भगवान करे ऐसा किसी के साथ ना हो, लेकिन जिस जैसे जैसे बातें हो रही हैं इस समय, तो वो सुन के तो मैं एकदम अलग ही सोच में पड़ गई कि भाई कैसे है ये लोग दिखते हैं और है कैसा कि पहले भाई बहन बन जाते हैं, उसके बाद में अलग ही रिश्ता बना लेते हैं। तो मैं एकदम, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मतलब Sachin के बारे में तो चलो ठीक है, उनके बारे में तो कोई सोचेगा ही नहीं भाई, चलो उन्होंने शादीशुदा हैं, दोनों पति पत्नी अच्छे खुशी खुशी रहते थे। पर मैं नेहा के नेहा दीदी के बारे में तो कभी जिंदगी में ऐसे मतलब कभी भी सोच ही नहीं सकती थी कि नेहा दीदी भी ऐसे हो सकती हैं। मैं जब सुनी तो मुझे बहुत ज़्यादा मुझे लगा कि ये सब ऐसे ही बोल रहे होंगे अपना अपना व्यूज बढ़ाने के लिए, लेकिन नहीं भाई, ये तो सच है कि ऐसा है, ये सच है, क्योंकि सभी लोग वीडियो बना रहे हैं और उनके मम्मी, उनके भाई, उनके भाभी मतलब भाई और उनकी बहनें सभी लोग बना रहे हैं जब। और नेहा दीदी के भी भाई
ये नेहा दीदी के भाई की लाइव की वीडियो है, आप इनको सुनिए।
पूछना उससे। मैं इंसान को जब तक टॉलरेट करूंगा जब तक वो मेरे घर का महान बनने की कोशिश नहीं करेगा। और जो ये बोल रहे हो ना कि अ, नेहा दीदी मैनिपुलेटिंग करती थी, आपको आज एक बात बता।
सो गाइस, मैं इसके बाद आप लोगों के साथ Sachin की वीडियो शेयर करूंगी जो कि live video है और लाइव चैटिंग दिखा रहे हैं कि कैसे क्या-क्या चैटिंग हुई है। सो चलो अब वो देख लेते हैं, अभी आप लोग सुनिए बातें, इसके बाद अभी देखते हैं कि चैटिंग में क्या-क्या बातें हुई हैं नेहा और Sachin के बीच। दोनों ने बात की है, घंटों बात की है और क्या-क्या बात किए हैं अभी दिखाते हैं।
है घर वाले कहाँ जाते हैं, जब उनको पता तो घर वालों को तो पता होगा ही, तो उनको क्यों घसीट रहे हो फालतू में। वो बहुत ज़्यादा इस समय परेशान है, वो भी लाइव आई थी, वो भी अपनी बात रखी लाइव में। मैं तो सबकी वीडियो इस समय देख रही हूँ, मतलब सब लोग सिर्फ यही टॉपिक पे बातें कर रहे हैं और ये तो सच है कि उन लोगों का रिश्ता है ऐसा, तभी बातें इतनी हो रही हैं, अगर नहीं होता तो कभी ऐसा नहीं होता।
क्या चाहते हो बोलो। अभी भी देखो यार, अभी भी देखो मैं कितना गिरा हूँ और बोल रहा हूँ कि क्या चाहते हो बोलो।
फिर मेरी बात होती है बाईस सेकंड आठ बज के आठ मिनट पे। इसमें पता नहीं क्या बात हुई। हाँ, कुछ पैर पकड़ूं क्या तुम्हारे डिलीट करने के लिए, ऐसा कुछ हुआ। मैंने बोला कि नहीं मत पकड़ो, तब तक कॉल काट दिया अचानक। और चार मिनट बाद मैंने क्वेश्चन मार्क भेजा तो देखो क्या लिखती है। मैंने कसम बता रहा हूँ, एक भी चीज़ मैं डिलीट नहीं किया हूँ इसमें, सारे उनके मैसेजेस हैं, उनके नहीं बोलूँगा, उसका मैसेज है सारा। एम सी बी सी, तुझे क्या लग रहा है मैं अब रहूँगी तेरे साथ, बेटी की कसम खाई है, अच्छा है तूने ही सोशल सब ख़त्म कर दिया, मैंने तब शायद अनफॉलो कर दिया, नहीं कम्युनिटी ही पोस्ट रखी थी, बहुत अच्छी बात है, तू गलत साबित होगा, तू सिर्फ तू मुझे बोल रही है। अच्छा हुआ भगवान ने बचा लिया मुझे तुझ जैसे गिरे हुए इंसान से, मैंने अभी तक कुछ भी नहीं किया और मुझे इतनी लताड़। मैंने बोला ऑल द बेस्ट. कह रही है अरे तू जा। मैं बोला डिलीट कर दूं क्वेश्चन मार्क। कह रही नहीं अब नहीं, अब तू सच ही बोल। देखो जो सच आज बोल रहा हूँ मैं सच ही बोलता हूँ, इसको पता है कि ये सच ही बोलता है। तुम्हारे लिए लड़ाई हुई और तुमने मुझे ऐसा किया, तुम मुझसे ऐसे गाली गलौज कर रही हो ना, तुम्हारा ये लोग यूज़ कर रहे हैं, तुम्हारे साथ गेम खेल दिए, तुमको सिर्फ मेरे पे चढ़ाई करने आती है। मैंने कॉल किया, कॉल लगा नहीं। उसके बाद सुन, तुझसे रिश्ता ख़त्म, जा निकल मेरी ज़िंदगी से। ये उसके चैट है, दूर से पता नहीं कैसे दिख रहा है यार, कैमरा साफ, इस मैं दूसरे फ़ोन से आया हूँ ना लाइव, आज इस बार दो फ़ोन लेके आया हूँ मैं। तुझसे रिश्ता ख़त्म, जा निकल मेरी ज़िंदगी से। अरे जा, तुम्हारे लिए लड़ाई हुई और तुमने मुझसे ऐसा, मेरे साथ ऐसा किया। कह रहे अरे जा झूठे, जब मैंने बोला था डिलीट कर तो किया था, अब मैं मर जाऊंगी पर तुझसे रिश्ता नहीं रखूंगी। मैं बोला उसको पहले, उसके पहले माँ बहन की गालियाँ दिया दिया था आपने, ये तरीका होता है? मैंने पूछा। कह रहे कैसे इंसान हो तुम, नहीं मैं ऐसी ही हूँ, जा अपनी मनीषा के पास। देखा मनीषा का कोई जिक्र नहीं था, लेकिन अब ये मनीषा के पास मेरे को भेज रही है, इजाज़त दे रही है कि तू मनीषा के पास जा, उसी के लायक है तू, उसी के लायक है, और जा ब्लॉग डाल। इन्होंने परमिशन दिया डालने को, इन्होंने खुद कबूला है, जो करना है कर, तू गाली के लायक ही है। मैं बोला गाली दे रही हो तो कह रही तू गाली के लायक ही है, कम्युनिटी कम्युनिटी डाली ना, अब आने दे कोई रिएक्शन ब्लॉग, बताती हूँ फिर अच्छे से। मैं बोला बात करनी है। कह रही कभी नहीं, कभी नहीं का मतलब कभी नहीं, इस बात की कोई माफ़ी नहीं है। बोला था ना कम्युनिटी या तो मैं, इन्होंने फ़ोन पे मेरे को बोला था या तो कम्युनिटी रहेगी या तो मैं रहूँगा, और माँ की गाली दे के बोल रही है कि डिलीट करो। तो मैंने बोला कम्युनिटी ही रहेगा, तुमने माँ को गाली कैसे दी? तो कह रही तुमने कम्युनिटी चुनी। मैं बोला अब उसी को लेकर रहो। ये कहती है तुमने कम्युनिटी चुनी, अब उसी को लेकर के रहो। तो मुझे आप ये रोज़ रोज़ जलील कर रहे हो, बर्दाश्त नहीं हो रहा। कह रही है बीसी अब तो नाटक बंद कर, उनकी उनकी सच्चाई आनी ज़रूरी है। उनकी मतलब इनके घर वालों की। ये खुद ही बोल रही थी मेरे घर वालों की सच्चाई दिखाओ व्लॉग में, कमेंट करो, नेगेटिव कमेंट करवाओ।
देखा आप लोगों ने दोनों की चैटिंग और Sachin ही सुना रहे हैं चैटिंग अपनी।
Sachin की तो पूरी पूरी गलती है और नेहा दीदी की। मनीषा इसमें फंस गई बेचारी कि अपने पति को कैसे इससे निकालें। सबसे किसी का भी पति दूसरी औरत से फंस जाएगा तो वो परेशानी होगी और बहुत ही ज़्यादा मेंटली परेशान होगी। और वो तो एकदम फूट पड़ी थी, वो तो उसके घर में, उनके घर में भी गई थी नेहा दीदी के, तो कितनी खुशी खुशी उसके तासी बेटी तासी को खिला रही थी, प्यार कर रही थी, उनके साथ भी वीडियो बना रही थी, नेहा दीदी के साथ भी वीडियो बना रही थी, कितनी खुश थी यार। मैं तो सोच सोच के इतनी शांत सुशील लड़की को देखकर मैं एकदम बहुत ही ज़्यादा अंदर से वो होता है कि कैसे कैसे लोग होते हैं कि पहले मिलेंगे और फिर भाई बहन का रिश्ता बनाएंगे। भाई और कोई रिश्ता बना लो, दोस्त बन जाओ, और कोई ये क्या है कि पहले भाई बहन बनो, भाई बहन का रिश्ता इतना खराब क्यों कर रहे हो कि पहले भाई बहन बन जाते हो, इसके बाद में कुछ भी करते हो, किसी को शक भी नहीं हो कि मानती है और वो बहन मानता है। करना चाहिए भाई, रिश्ता बनाओ अपना, सबको बता के बनाओ कि मैं दोस्त हूँ, कुछ भी हूँ, बॉयफ्रेंड हूँ, फ्रेंड हूँ, कुछ भी हूँ, ऐसे बनाओ रिश्ता। ये क्या भाई बहन बना के और सबको बेवकूफ बनाते हो, कोई शक भी नहीं करता। ऐसे में कोई शक भी करेगा तब भी लोग बोलेंगे कि भाई बहन का रिश्ता। एक समय पर और ये बातें चली थी, वो भी मैंने वीडियो देखी थी कि मनीषा को बहुत लोग भड़काते हैं कि तो इन Sachin और नेहा दीदी के बीच कुछ है, तो मनीषा मुझसे बहुत ज़्यादा लड़ती थी, मतलब Sachin भैया ने ही ऐसा वीडियो बनाए थे, मैं वो वीडियो देखी थी। इस वो बहुत दिन के बाद हो गए, एक दो महीने हो गए। तो ये मुझसे लड़ती थी, फिर मनीषा भी आई और मनीषा भी बोली कि हाँ मैं बहुत वो हो गई थी, फिर बाद में मुझे समझ आया कि चलो ऐसा कुछ नहीं होता, बात करने से कुछ नहीं होता। मैं तो बात बात करने के लिए भी मना करती थी कि नेहा नेहा दीदी से बात आप नहीं करोगे, और Sachin भैया भी यही बोल रहे थे कि मेरे को बात नहीं करने दे रही थी, बोलती थी कि नहीं बात करोगे, मैं वो मना, ये मना कर रही थी और बहुत ही ज़्यादा लड़ती है दूसरों के कहने से। तो मैंने जब समझाया कि ऐसा कुछ नहीं है, तुम फालतू में शक कर रही हो, भाई बहन का रिश्ता है, तब मैंने कहा, सोचा था कि हाँ सही बात है, लोग होते हैं जो भिड़ाते हैं कि भाई पति पत्नी में फूट डाल देते हैं, कोई कोई ऐसा होता है, मेंटेलिटी ऐसी होती है कि चलो इन दोनों में झगड़ा करवा देते हैं। तो पहले तो मैंने यही सोचा था कि यही सही होगा, किसी ने ऐसे ही ऐसे बोल दिया होगा, लेकिन अब समझ आता है कि जो पहले वो लोग बोले थे, मनीषा को समझा रहे थे, वो सच समझा रहे थे। क्योंकि अगर पहले पहले से ही सतर्क हो जाती तो अब तक इतनी बात नहीं बढ़ती, पहले से ही बंद हो जाता। तो उनको समझा दिए, मनीषा को अच्छे से समझा दिए Sachin भैया ने, और इन्होंने भी समझाया, नेहा दीदी ने भी अच्छे से समझा दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, हम दोनों भाई बहन हैं। तो बेचारी भोली भाली सी तो है और बहुत ही नाजुक सी है, मेरे को बहुत दया आती है उसको देखने, वो एकदम सच्ची और सच्चे मन से प्यार करती है अपने Sachin भैया से, और उसको देखकर ही बहुत ही ज्यादा दया आती है, एकदम भोली भाली लगती है। सो उस समय अगर समझ जाती तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। वो भी सोच रही होगी कि आकाश में वो उस दिन समझ जाती तो आज ये दिन देखना नहीं पड़ता जो आज फैल रहा है रायता, जैसे एकदम जैसे आग की लपट फैलती है ना, वैसे ही फैल रहा है पूरे यूट्यूब में। अपनी अपनी चैनल, अपने अपने चैनल में सभी लोग अलग-अलग वीडियो बनाकर अलग-अलग बातें एक ही हैं, लेकिन सब लोग अपनी अपने चैनल में यही सिर्फ, मतलब यूट्यूब खोलो सिर्फ यही, यूट्यूब खोलो सिर्फ Sachin manisha और नेहा दीदी, सिर्फ यही है, नीतू दीदी, नेहा दीदी, sachinmanisha में निर्दोष जो है वो है मनीषा, बिल्कुल निर्दोष है। सब लोग मनीषा का ही साथ सपोर्ट करना, और मैं तो मनीषा के ही सपोर्ट में हूँ क्योंकि मुझे पता है कि वो बिल्कुल निर्दोष है, वो बहुत ही भोली भाली है। वो जैसे उसको समझा दिया गया वो समझ गई बेचारी, बोली कि चलो ठीक है भाई, भाई भाई बहन है, तो वो कुछ नहीं बोली, बोले समझ गई। उस समय बोली भी कि यह मुझसे ही गलती हो गई थी, मुझे सब लोग बोले तो मैं उनकी बातों में आ गई, सॉरी मुझे माफ कर दो, ऐसा बोल। अब उसको पछतावा हो रहा होगा कि उस समय अगर मैं ये बात नहीं समझी होती, ये बात समझी होती कि ये सच है, तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता और पूरे यूट्यूब में बवाल नहीं मच रहा होता। और कितनी बेइज्जती हो रही है सब लोगों की, मतलब नेहा दीदी की भी, Sachin की भी, मतलब सभी की बेइज्जती ही हो रही है और एकदम तहलका मचा हुआ है। सिर्फ नेहा दीदी की तरफ से कोई वीडियो नहीं आया है, बाकी सभी लोग वीडियो बनाए हैं, Sachin भैया और इनके नेहा दीदी के भाई और Sachin की बहन भाई भी, और नेहा और वो तो बनाने बनाना बनता, मम्मी भी उनकी बनाई है, मतलब सब। और जितने भी क्रिएटर हैं वैसे ही जो जानते होंगे, जो मिले होंगे उनसे और जो भी जुड़े होंगे, सभी की वीडियो आ रही है सिर्फ यही टॉपिक पे। जो नहीं भी जुड़े हैं वो भी यही टॉपिक पे रिएक्शन वीडियो इतने बेकार बेकार आ रहे हैं कि ऐसा है वैसा है, मतलब गाली भी बहुत लोग गाली भी दे रहे हैं, पर अब क्या कर सकते हैं भाई, मैं तो गाली नहीं दे रही हूँ, पर ये जरूर बोल रही हूँ कि भाई गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए किसी के साथ भी। अगर मनीषा इतनी सच्ची और साफ दिल की मिली थी, इतनी प्यारी सी बीवी, तो उस पर ध्यान देना चाहिए था और चालीस साल की औरत पे नहीं।
सो, मेरा तो यही कहना है और अपनी बीवी पर ध्यान दोगे हमेशा खुश रहोगे दूसरों को नहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट देनी चाहिए। अगर इम्पोर्टेंट दोगे तो अपना घर बिखर जाएगा। अपना घर समेटना है तो अपनी बीवी और अपने घर को संभालो और अपने घर को देखो। दूसरे के चक्कर में पड़ोगे तो ऐसे ही मारे जाओगे। और मैं तो इनसे यही बोलना चाहूँगी ने, नेहा दीदी से इनकी भी सगाई हो गई है अपनी शादी पे फोकस करती हैं और अगर शादी करनी ही थी तो पहले से ही किसी और को देखती जो शादीशुदा ना हो किसी दूसरे के शादीशुदा इंसान के चक्कर में पड़ के उनकी लाइफ बर्बाद नहीं करनी चाहिए थी इनको जो कि इन्होंने किया वो बिल्कुल ही बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी वाली बात है। क्योंकि जहाँ तक मैंने देखा है ना, सब नेहा दीदी और Sachin भैया, इन दोनों की ही गलती बता रहे हैं, है ही। मुझे पूरा यकीन है कि है, ऐसा है ही, तभी लोग बातें कर रहे हैं, नहीं होता ऐसा तो कभी लोग बातें ही नहीं कर पाते। सो चलो, अब मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि भाई अपने अपने लाइफ में खुश रहो, दूसरों के ज़िंदगी में दखल नहीं देना चाहिए, इसमें ही अपनी भलाई है और दूसरों की भलाई है। सो चलो, अब क्या बोल सकते हैं, इससे ज़्यादा तो कुछ ज़्यादा बोल भी नहीं सकती क्योंकि मैं तो ज़्यादा जानती भी नहीं हूँ। जितनी भी वीडियो देखी मैंने वही मैं आप लोगों के साथ share कर रही हूँ कि मैंने कहा भाई ये तो क्या फैल रहा है इस पूरी यूट्यूब में, इसीलिए। सो चलो मिलते हैं अभी नेक्स्ट video में।